नमस्कार आप देख रहे हैं विहारी.news और मैं हूँ प्रियांग सौरब दोस्तो आज हमारे साथ महजूद है हमारे स्टूडियो में अज़ आज हम आपसे बिहार के वरतमान परिद्रिश्य और कॉंग्रेस की भविश्य कॉंग्रेस के भविश्य और बिहार के आने वाले राजनीतिक दौर यानि जो राजनीतिक परिद्रिश्य अभी तयार होने जा रही हूँ उस पर हम लोग चर्चा करेंगे सबसे पहले मेरा सवाल आपसे बिहार की जो सबसे बहुत ही गरमाया हुआ मुद्दा है वह है मुझपप पुपालिकाग्री कांड का मुद्दा इस मामले में सवाल है कि इस मामले को लेकर विपक्च लगातार सरकार पे हमला कर रही है और सरकार से CBI की मांग कर रही है CBI जांच की मान कर रही है और कॉंग्रेस भी इसमें अपना मतलब कुछ समर्थन तो देही रही है लेकिन क्या कारण है कि अभी तक सरकार को CBI जांच के लिए राजी नहीं कर पाई है इसमें विपक्ष की हम कमजोरी माने या मतलब इस पर आप क्या कहेंगे देखिए विपक्ष इस तरीके से कभी कमजोर नहीं होता और बिहार में अभी कमजोर है भी नहीं 107 विदायकों की संख्या तो सिर्फ राज़द और कॉंग्रेस की है बाकी अन्यवी विरोधी हमारे साथ है जहां तक मुझफ़पूर में बालिकाओं के साथ दुर्वेभार और बलातकार के घटना हुई है इसमें 41 लड़कियों का नाम आया था उसमें से 40 की पुष्टी सिविल सर्जन ने की है और 39 कुछ दिनों पुर्वर भी पुष्टी हो चुका था ये राश्ट्रे नियूस बना बड़े शर्म की बात है कि किसी सरकारी संग्रक्षन में रह रही महिलाओं के साथ लड़कियों के साथ अगर बलातकार हो जाता है तो ये सरकारी बलातकार माना जाना चाहिए सरकारी बलातकार के बावजूद भी अगर सरकार उसकी जाच बहुत मुस्तेदी से नहीं कराना चाहती और सक्षम एजन्सी से नहीं कराना चाहती तो निश्चित रूप से कहीं हैं सभी जानते हैं आम तोर पे जन्नता में एक धारना है कि वहां जो इस तरह की घटना हुई इसके पीछे अधिकांश नौकरसा और नेताओं का संगलिप्तता रही है और वो भी उसमें शामिल हैं बगैर इनके शामिल हुए इतने बड़े स्तर पे इतनी ज्यादा संख्या में लड़तियों के साथ बलातकार एक लंबे समय तक संभाव नहीं था रही जहां तक बात कि विपक्ष ने मांग जो करी है जाचकी या अन्य जाचकी नयाइक जाचकी भी मांग की है रिटायर जजों से भी जाचकी मांग की है लेकिन बिहार सरकार अभी इसलिए भी उस पर जू नहीं रहे रहा है देखिए सरकार के पास एक ultimate power होता है कि वो जब तक चाहे तब तक ना करें विपक्ष के पास एक ultimate power होता है कि जब तक चाहे वो तब तक मांग करती रहे हम लोग मांग कर रहे हैं कम से कम जो Congress Party की बात है कल भी हमारी महिला Congress ने उसके पहले हमारे बिहार प्रदेश Congress Committee के अध्यक्ष स्री कौकप कादरी जी ने इसकी भरपूर भर्षणा की थी और उसके लिए बकायता जक्षा, अमिता भुशन जी जो विधायका भी है बेगुसराय से उन्होंने इस चीज को लेड़ किया और पूरा विधायक जो जितने भी हमारे विधायक हैं उन सबने जो विधान सभागा गहराओं का एक प्रस्ताव रखा और उसके बहुत कड़ा प्रदर्शन हुआ और विधान मंडल दलका मतलब की 27 विधायक और विधान परिशद के सदसे ये सभी आदर्निया सदानन सिंग जी के नित्रतों में मुझफरपूर में घटना स्थल का दौरा कर रहे हैं इससे ताकि सरकार पे दबाव पड़े सरकार को ये लगे कि नहीं ये मामला दबने वाला नहीं है और हमको जाच की जाच का आदेश देना पड़ेगा विहार के डीजीपी स्थ्रिदुवेदी कह रहे हैं कि इसमें जाच की कोई जरूरत नहीं है पुलिस बड़ी आराम से कर रहे हैं जरह ये बताएं सरकार बताएं चुकि जो महा निदेशक हैं ये तो सरकार के न पुलिस महा निदेशक हैं ये मजाग कर रहे हैं कि हमारा जाच सही चल रहा है और हम लोग सही जा रहे हैं और कितने दिनों में आप किसी को पकड़ पाएंगे जब आगर आप पकड़ नहीं पा रहे हैं वैसे भी बिहार में एक प्रचलन बन गया है कि जो अपराद करेगा वही जाच करता भी हो जाता है जो अपराद करता है जिस पर अपराद कारोप है वही जाच करता है चाहे वो स्रिजन देख लीजे स्वचाले देख लीजे बाड आने से जो पिछले साल बहुत तटबंद तूटे थे वहां पे भी यही हाल रहा और मुझफरपुर में भी य लेने के लिए उठाती हैं तो अगर आप सरकार से इस तरह का सवाल करते हैं तो आप पर इस तरह की बाते आती हैं कि वो राजनितिक फायदा के लिए हैं तो क्या अब पार्टी इस मामले में कुछ कठोर कदम उठाने जा रही है एक बात बताईए अगर बच्चियों से बलादकार हो गया ये मुद्धा कौन उठाएगा कोई NGO उठाना चाहिए किसी NGO को उठाना चाहिए ये वेपक्षिदल को उठाना चाहिए वेपक्षिदल अग बोलेगा कॉंगर्स बोलेगी राजद बोलेगी और कौन बोलेगा जो विपक्ष में होगा वही तो बोलेगा ना इस तरह की चलिए ये तो एक मुझफरपुर का उधारन है कि यहां पर विपक्ष बोलने के लिए आया वो राजदीती नहीं करें समाजिक मुद्र पर बोल नाम उनका शायद वो एक अलफशंख्यक समुझा से आते थे जिनको लेके बहुत ज्यादा राजदी हुए थी और हमारे बड़े बड़े नेता बिहार के बड़े नेता वहां तक पहुंचे थे तेजस्वी यादब भी पहुंचे थे और और भी बहुत सारे नेता शायदा है अलागे हम उनका सम्वान करते हैं कि वो शहीद हुए हुए उनके प्रतियमारी सरद्धा है लेकिन उसके बाद भी ऐसे कही तरह के सहीद हुए जिन पर कोई भी पार्टी कोई वी राजनेता उनके बारे में पुछने तक नहीं गे उनके परिबार कराए पुछन तक बात है Congress Party आ रहा कि एक शहीद के हां हमारे प्रदेश अध्यक्ष खुद गये मुझाहिदीन के हां प्रदेश अध्यक्ष खुद गये मैं बता रहा हूं मुझाहिदीन जी के हां गये ऐसी अनेक जो भी है कोई न कोई हमारा सिष्टमंडल जाता है जबकि यह सरकार अगर सरकार की प्रमुक्ता है सरकार अगर जाती है तो उस परिवार को लाग जादा मिलता है अगर विपक्षी दल के नेता जाते हैं तो लाग नहीं मिलता रादर उनकी परिशानी भी कुछ हद तक बढ़ती है लेकिन जाने से एक सांतोना बनता है और सरकार की नजर खुलती है क तो हमको भी वहाँ पहुचना चाहिए और इसलिए कई बारी सांकेतिक रूप से भी जाना बनता है और दूसरी बात जहां तक मुझाहिदीन या अलपसंख्यक समाज की नहीं है बात यह होती है कि जब देश में अलपसंख्यक समाज जिसको आप टैग कर देते हैं जब आज के और बूस्ट करेंगे ताकि वह और भारत की सेवा के लिए अपने जान लड़ाए और अपनी जान गवाए भी अगर दरोत पड़े जी सरस्तिवा जी आपसे आपने भी कहा कि जो सरकार है वो अलपसंख्यक समाज को मतलब गदार गोशित करने पर लगे ऐसा तो हमें नहीं लगता जहां तक हम देख रहे हैं लेकिन ये एक सिर्फ राजनीतिक मुद्दा बनके रह गया अलपसंख्यक कल्यान एक सिर्फ राजनीतिक मुद्दा बनके रह गया चाहे वो बीजेपी उसका राजनीतिक फायदा उठाए या कॉंग्रेस उसका राजनीतिक फायदा उठा कि सिर्फ वो आलप संखेकों की राजनीती करेगी जैसा आरोप लगता है, जैसा मान्य प्रधान मंत्री जी ने अपने एक संबोधन में कह दिया, इस तरह कि इतना अनरगल और बकवास बात करना और इन्होंने ठेका ले लिया है क्या, और मैं एक चीज समझाता हूँ, एक ची आखवादी जिहादी तयार किये जाते हैं, वैसा ही हिंदुस्तान में भी हो रहा है, जहां हिंदु समाज बहुतायत में है, और फिर भी कुछ लोग जबरदस्ती आपको ठोपने के चक्कर में है, कि हिंदु खद्रे में है, और इसलिए आप कहते हैं कि नहीं वो की करण हो गया, तो बात यहां पर अलब संक्रक की हो रही थी, अब चलिए हम इस मैटर से निकलते हैं, क्योंकि हमारा मैटर आज राजनिदिक बिहार में राजनिदिक पड़े दिरिष्ट की है, और आने वाले समय चुनाव में देकर क्या कॉंग्रिस की भुनिका है, इन कॉंग्रिस की अगर हालत देखे बिहार में, तो कॉंग्रिस का अपना एक मुख की रूप से का सकते हैं, कि उसके परदेश अध्यक्ष भी, पुर्ण कालिक जो परदेश अध्यक्ष हैं, वो भी नहीं है, तो क्या आप इस रूप में मोदी का सामना कर पाएंगे? बिलकुल, देखें, मोदी का सामना किसी नेता को बहुत जादा नहीं करना होता है, किसी भी नेता का सामना जनता करती है, और जनता ही मन बनाती है, और जनता ही जाके वोट डालती है, कोई बूथ पर किसी रोबोट को भी खड़ा कर देंगे, तो वो जाके वोट नहीं गिर सकता है वोट तो वही गिराएंगे जो जनता हैं और जिनको वोट देना है और उसके लिए बहुत ज़्यादा आपको वरिड या चिंतित होने ज़रूत नहीं है अगर यह इतने ही बुथ लेवल पर मजबूत होते तो उत्तर प्रदेश के मुख्य मंतरी अपनी अपनी कंस्टिचुएंसी हार जाते उत्तर प्रदेश के उपर मुख्य मंतरी भाजपा से हैं वो अपनी कंस्टिचुएंसी हार जाते हैं और कई जगह पे हारते जाते हैं इसके यह मतलब नहीं है कि वह बहुत मजबूत थे इसलिए हार गये और हमारे हां बहुत कमजोर है इ इनका जो इस तरीके से गिरा के रखा उस समय तो यह भी कह सकते हैं कि उस समय वक्त महागडवंदन जो थी वह नितीज कुमार के चेहरा पर इतना सी टला पए थी क्या इस वार आपके साथ नितीज कुमार नहीं है और बार बार आपकी पार्टी के तरफ से आपके प्रभारी प्रदेश अधियक्ष कौकप कादरी है वो बार बार नितीज कुमार को लेके यह करते हैं कि वो ने अपनी पार्टी में आजाने चाहिए को महागडवंदन में आजाने चाहिए तो कहीं ने कहीं ये भी तो हम कह सकते हैं कि ये आप उस जीत को दुराने के लिए नितीज सवाल पूछा आपने नितीज जी के चेहरे पे चुनाओ लड़के हम लोग महागडवंदन नहीं जीती थी चेहरा निशित रुप से हम लोगों ने आगे किया था लेकिन जो जितनी सीटे आये थी अगर आप यह कहना चाहते हैं बड़ा हास्यास्वत बात होगा उसमें ती 2014 में 2 सीट में क्यों सिकुड़ गए? 2 लोगसभा सीट में ही क्यों सिकुड़ गए? 2 ही लोगसभा सीट उनकी भी आईटी, 2 Congress की आई थी यानि कि हम तो उनके बराबर हैं ना? फिर कहां से आप उनको कैसे समझ सकते हैं कि मतलब उनका चेहरा बहुत ऐसा पॉलिस चेहरा है यह दुरभागय हैं समझने का और ठीक है आप लोग पत्रकार हैं पत्रकारों को ऐसे प्रश्न करके बहुत अच्छा उनको भी लगता है और कोश्क्त नहीं है नहीं कहने का मतलब यह है जैसे कि आपने भी कहा कि Congress भी दो सीट लाई थी और जदिव भी लाया था दो सीट त किसके चेहरा पर जीता है हमने बस इतना कहा कि यह चेहरा उनका हो सकता था शायर उनकी चेहरे की वज़ा से भी जीते हों कि खैर चलिए फिलहाल बिहार में आने वाले चुनाओं को लेकर Congress की क्या भूमिका है क्या अभी भी आप तेजस्वी यादब के चेहरा पर ही चुना हो सकता है और सबके चेहरे अच्छे हैं किसी का चेहरा खराब थोड़ी होता है और जनता की नजर में चेहरा अच्छा होना चाहिए और यह सब तो मिल बैटके तै करने की बात है कोई ऐसा थोड़ी है कि किसी का चेहरा इतना खराब है वो कुछ ड़कैत तो है नहीं कोई कि जिसके चेहरे पर आप नहीं लड़ सकते, तो सभी लोग सामान्य राजनिती करने वाले लोग हैं, और इन्हों से किसी एक चेहरे पर जो सिर्षस्त नेता है, यह नितिकत फैसला होता है, सिर्सस्त नेता हमारे हैं राहुल जी है जो प्रदेश नेत्रितों से बात करते हैं प्रदेश के वरिष्ट नेताओं से बात करते हैं केंद्रिय वरिष्ट नेताओं से बात करते हैं उसके फैसला लेते हैं राजद में भी लालू जी वरिष्ट नेता हैं, टेजस्वी जी हैं, टेजप्रताप जी हैं, रावडी जी हैं, बहुत सारे जो उनके सिरसस्त नेता हैं, वो लोग भी अपनी बात करते हैं, अपनी टीम के साथ बात करते हैं, और जिसको भी नितरतों बना दिया जाएगा, द जादल जी आपसे एक सवाल और जाना चाहते हैं हलांकि हाली में कॉंग्रेस महासचीर बिहार दोरा पे थे असुक गहलोग जी उन्होंने लालू जी से मुलाकात किया और वो काड़िस्क्रम के दोरान उनने कहा था कि बिहार में राजत और जद्यू से मिलना उनकी मजबूरी है आकर ऐसे क्या मुझबूरी है कि आज आप उस पर कुछ ऩाजा करता है? नहीं मझबूरी शब्द नहीं आप समझे मझबूरी ये है कि एक हमारे पास सिष्टा चार है कि एक ऐसा नेता है जो बिमार है जिसने पुरुमें हमारी बहुत मदद करी है और हमने भी उसको आया हूं और मैं लालू जी से नहीं मिलूगा ये मजबूरी आप समझ रहे हैं ज्वेहां कि मैं पटना आया हूं लालू जी से नहीं मिलूगा तो ये खुद को बुरा लगेगा क्योंकि एक मेरा बह। अच्छा मित्र है और इस सेंस में मजबूरी जैसे हम लोग कभी एम्स में भरती थे देली में थे उस वक्त भारत के जो केंद्रिय स्वास्त राजमंद्री अश्वनी कुमार चौबे हैं उन्होंने भी उनसे जाके मुलाकात किती तो क्या हम उनकी भी मजबुरी समझें क्यों नहीं मुलाकात नीजी रूप से राजनेती से अलग भी कुछ रिष्टे होते हैं कुछ सिस्टाचार होता है लालू जी कोई एरू गैरू आदमी तो है नहीं लालू जी केंद्रिय मंत्री रहे हैं बिहार के पुरु मुख्य मंत्री रहे हैं और अश्विनी चौबे एक जूट हो जाते हैं फिर वहां जाती वहां धर्म वहां पंथ सब अलग हो जाता है यह वहार एक रूप में आपने भी महसूस किया होगा अगर आप दिल्ली रहे होगे मैं भी रहूं इसलिए महसूस करता हूं वहां फिर राजनेतीक दल क्या मायने रखते हैं जब अगर मालीज ये कोई दोस्त है और या बिहार से है और वो समस्य में मैं कुछ मदद कर सकता हूं तो वे मस्ट गो चलिए बहुत अच्छा लगा आप से इस तरह के सवाल का जवाब पाके और काफी पोजिटिव बात आपने भाजपा के अश्वनी चौबे को लेकर भी काया है खैर चलिए एक सवाज राजनितिक विद्वेश है वो घोटाला करेंगे तो उसे प्रशन करेंगे और उन्होंने घोटाला किया है लाइट घोटाला में जोर शोर से वो आरोपित माने जा रहे हैं और उस आरोप को दबाया जा रहा है क्योंकि वो सिर्फ मंत्री है और उनकी के लिए समय आने पर समस्या को या किसी मैडर को दबाने से कुछ होगाने समय आने पर हर मेहमला कि उसको खुला जागा उसपर चर्चा की जाएगा फिलाल हम आपसे एक बात क Pennsylvania चाहते हैं चर्चा करना चाहते हैं कि अक्सर हमागर्प्णदन के तरफ से या आपके बरे नेता के तरफ से भी Congress के दीगर जो नेता है बिहार के उन्हों वे भी अक्सर ये दावा करते हैं कि NDA में फूट हैं और उनके कई नेता, NDA के कई बड़े बड़े नेता जैसे वो कभी रामिलास पासपान को लेकर कभी उपेंधिर कुछ वहां को लेकर ये करते हैं चर्चा करते हैं कि वो कभी भी महागठन में आ सकते हैं तो क्या ये सिर्फ एक महज अफवा है या इसमें कुछ सच्चाई है हम ये आप से जाना चाहिए अच्छा आपको क्या लगता है आप खवर नवीज हैं और आप लोगों को मेरे से ज्यादा खवर रहती है और आपको क्या लगता है कि गड़वर नहीं है बहुत बड़ा गड़वर है आप तो नहीं नाम लेंगे आप चुकिए एंकर है निश्पक्ष है लेकिन मुझे मालूम है और बहुत सपष्ट देखता है जब इनके दोनों के प्रवक्ता किस तरह की बयान बाजी कर रहे थे अब ही जडियों के महास सचीव है उन्होंने कुछ बयान दिया कि इस से कुछ इशारा नहीं समझ में आता और नितितीज जी का नाराज होना भी स्वभाविक है नितितीं जी का भी उपंदर कोश्वाहा जी का भी और ये लोग है नाराज अब राजनीतिक मजबूरी कौन क दूसरे के लिए रहता है मजबूर वो अलग बात है लेकिन अंदर खीश्तान बहुत जबरदस्त है मुख्यमंत्री हाद जोड के मांग करते हैं कि पटना युशिटी को सेंट्रल युशिटी का दर्जा दीजी और तब भी अगर प्रधान मंत्री आश्वासन तक नहीं देते ये तक नहीं कहते कि ये कमिटी बनाएंगे जो फाइंड आउट करेगी इसका मतलब कि वो मुख्यमंत्री को हेद रिष्टी से देखते हैं और उनकी जितनी बेश्ती कर सकते थे वो करके गए इस रूप में कह सकते हैं कि इस तरह से तो भी बिहार के मुख्यमंत्री बिहार को विशेष राज के दौरा के लिए भी बिहार को विशेष राज के दर्जा देने के लिए भी मांग कर रहे हैं उस पर भी केंदर सरकार विशेष कुछ नहीं करे तो इस चीज को लेके आपक प्रश्टावी ने लाया था वो अपने स्टेट के लिए स्पेसल स्टेटस की मांग पे सरकार को छोड़े और अविश्वास प्रस्ताओं तक लेके आ गये हमारे स्टेट के मुख्यमंतरी मन्या नितीश कुमार जी अभी बाते लंबी-लंबी करते हैं यहां कि हमको स्पेसल स् आदा जंता समझती कि हमकी बिहार को स्पेशल राजय का दर्जा दिलाने के एवर ही लेकिन यह तूर्यास के हम पीर आगे बीचर्चा करेंगे एक सवाल मेरे मन में आर रहा है क्योंकि मिक हलहीं में राजत विधानसवा नेताप्रति पक्षियानी तेजस्मी जी जी जो हैं उन्होंने इन डायक्ट रुप से कहा था कि आने वाले समय में महागट बंदन से पीएम के लिए कोई उमिद्वार हो सकते हैं चाहे हो राहूल गांदी हो चाहे कोई और हो यह कोई और हो का क्या मत सानला दिजी है, यहाँ कोई संशै नहीं है अधिकाश बलो के साथ भी हैं, यह मानते हैं वो लोग ही मानते हैं अब रही डूसरी बात की अन्य भी हो सकते हैं भाइबिंथो बाकी médi राइजत हमें में विले कर गया है राजत का कॉंग्रेस में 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 तो नहीं करेंगे ही ना वो मंधन करने के बाद जब उनको लगेगा उनको ये लगना चाहिए और लगेगा ये तैसी बात है और आप भी जानते हैं सभी जानते हैं कि सबसे बड़ा दल हिंदुस्तान भर में कौन रहेगा निश्चित रूप से जो हमारा गड़बंदन होगा उसमें स्टूडियो में आए आपने बहुत समय दिया मैं प्रियांग सवर्भ आप देख रहे हैं भी हाई डॉट न्यूज धन्यवाज़ें